नमस्कार, आप देख रहे हैं skynet TV India. पेश आज के मुख्य समाचार। उच्च शिक्षा मंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने कहा कि प्रदेश के विश्वविद्यालयों द्वारा स्नातकोत्तर पाठ्यक्रम के प्रथम और तृतीय सत्र के ऐसे परीक्षार्थी जो कोविड के कारण परीक्षा नहीं दे पाए हैं, उनका सत्र नहीं बर्बाद होने दिया जाएगा। ऐसे विद्यार्थी परीक्षा समाप्त होने के 10 दिन के भीतर परीक्षा दे पाएंगे। शासकीय सेवा में कार्यरत विभिन्न वर्गों के ऐसे उम्मीदवार जो प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड द्वारा आयोजित परीक्षा में शामिल होते हैं, उन्हें परीक्षा में पाँच प्रतिशत अतिरिक्त अंक प्रदान और अधिकतम आयु सीमा पचपन वर्ष निर्धारित किया जाने का निर्णय कैबिनेट ने लिया है। कैबिनेट की बैठक में लिए गए महत्वपूर्ण निर्णय। कैबिनेट ने विमुक्त घुमक्कड़ एवं अर्ध घुमक्कड़ विभाग का नाम बदलकर घुमंतु और अर्ध घुमंतु जनजाति विभाग करने के प्रस्ताव को अपनी मंजूरी दी है। मध्य प्रदेश में अब घरेलू हिंसा की पीड़िता के लिए सहायता योजना को कैबिनेट ने मंजूरी दी है। घरेलू हिंसा में 40 प्रतिशत तक शारीरिक क्षति होने पर 2 लाख रुपए एवं दिव्यांगता पर 4 लाख रुपए तक की आर्थिक सहायता दी जाएगी। पीड़िता के इलाज का पूरा खर्चा न्यायालय में प्रकरण होने पर आवागमन की व्यवस्था भी की जाएगी। गृह मंत्री डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा ने कहा कि देश के सबसे स्वच्छ शहर इंदौर के ट्रेचिंग ग्राउंड में स्थापित एशिया के सबसे बड़े bio compressed natural gas CNG plant में सोमवार से गैस उत्पादन शुरू हो गया है। इस बड़ी उपलब्धि के लिए जिला उत्पादन और नगर निगम को बहुत बधाई। प्री बोर्ड परीक्षा कक्षा दसवीं का टाइम टेबल जारी, 20 से 28 जनवरी 2022 तक होगी परीक्षा। टेक होम यानी घर से ही परीक्षा देंगे विद्यार्थी। मध्य प्रदेश के ऑटोनॉमस इंजीनियरिंग और शासकीय पॉलिटेक्निक कॉलेज के अतिथि विद्वानों के लिए मंगलवार का दिन खुशखबरी वाला रहा। करीब 16 साल से वेतन बढ़ाने की मांग कर रहे अतिथि विद्वानों का वेतन बढ़ा दिया गया है। अब एक अतिथि विद्वानों को कम से कम तीस हजार रुपये प्रति माह मिलेगा। प्रदेश में एक्टिव मरीजों की संख्या उनचालीस हजार चार सौ पचास के पास पहुंच गई है। 24 घंटे में प्रदेश में सात हजार एक सौ चौपन नए संक्रमित मिले हैं। दो की मौत रिपोर्ट हुई है। पॉजिटिविटी दर नौ दशमलव बहत्तर प्रतिशत पहुंच गई है। सत्रह दिनों में संक्रमण अट्ठावन गुना बढ़ गया है। इंदौर में सोमवार देर रात आए कोरोना बुलेटिन के अनुसार दस हजार आठ सौ बीस सैंपल की जांच की गई, जिसमें इक्कीस सौ छह पॉजिटिव आए। वहीं स्वस्थ होकर डिस्चार्ज होने वाले मरीजों की संख्या चार सौ तिरानवे रही। आज की खबरों में बस इतना ही। धन्यवाद।